है सर सलमान खुर्शीद ने जो कहा है
मोदी से मिलने से क्यों कतरा रहे हैं?
रुकिए रुकिए रुकिए, मैं आता हूं।
राहुल गांधी को लेकर।
नीतीश बाबू को शर्म है मिलने से। क्या मतलब है इसका? केरला के मुख्यमंत्री मिले कि नहीं मिले? पंजाब के मुख्यमंत्री मिले कि नहीं मिले? ममता जी मिली कि नहीं मिली? नीतीश बाबू क्यों शर्माते हैं? दिल में एक दर्द है कि किस तरीके से नरेंद्र मोदी से आंखें मिलाएंगे। और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि तमाम मतभेद के बावजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हमेशा नीतीश कुमार की सार्वजनिक तारीफ की है कि नहीं की है? याद है ना आपको कि जॉर्ज फर्नांडिस लोहिया के बाद एक बहुत ही ईमानदार नेता। तो ठीक है नीतीश बाबू, अपनी शर्म रखिए, बिहार की जनता आपके शर्म पर अपनी टिप्पणी कर देगी।
सर मुख्यमंत्री हेलीकॉप्टर कहा है राहुल गांधी को लेकर कि राम को फॉलो कर रहे हैं, राम आने वाला है यूपी, कैसे देखते हैं?
शर्मिंदगी की पराकाष्ठा है। सलमान खुर्शीद, परिवार भक्ति में आप सनातन धर्म का अपमान करेंगे? क्या हो रहा है ये? प्रभु राम मर्यादा पुरुषोत्तम, और आप भरत के खड़ाऊं की तुलना कांग्रेस से कर रहे हैं। अब प्रभु राम आने वाले हैं यूपी में। ये बहुत शर्मिंदगी है। और यही है वो सलमान खुर्शीद जिन्होंने एक किताब में पूरे हिंदुत्व पर जबरदस्त टीका टिप्पणी की थी, अपमानजनक। तो इन लोगों का काम है, और इसलिए राहुल गांधी कभी जनेऊ पहनते हैं, कभी मंदिर जाते हैं, तो मैं यही कहूंगा, राहुल जी आपके शिष्य लोग क्या करते हैं? कृपया करके सनातन का अपमान करना बंद करें। और उनको अभी तक डांट भी नहीं लगी है, और कांग्रेस पार्टी ने अभी तक अपने को सलमान खुर्शीद के टिप्पणी से अलग भी नहीं किया है।
एक सवाल दर्जा विमान कर रहे हैं, रोना रोते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री स्पाइस जेट खरीद रहे हैं, विमान खरीद रहे हैं।
सर आईआरसीटीसी घोटाले पर नीतीश कुमार कह रहे हैं कि हम लालू यादव के साथ आ गए तो
अब ऐसा है, नीतीश बाबू हवाई जहाज चलें, हेलीकॉप्टर चलें, देश के प्रदेश के गरीबों की भी चिंता करें, दुखियों की भी चिंता करें तो अच्छा लगेगा।
सर सुशांत सिंह का मामला एक बार फिर से
आईआरसीटीसी घोटाले में सर BJP उनको फंसा रही है, लालू प्रसाद यादव को, तेजस्वी को।
हाँ?
नीतीश कुमार कह रहे हैं अगर उनके साथ हो गए हैं तो BJP के साथ।
अच्छा, हमको एक चीज बताइए, नीतीश बाबू ने सत्रह में क्यों छोड़ा था साथ मिस्टर तेजस्वी जी का? याद है ना आपको? आप अपने पुराने निकालिए, उसमें क्या था कि रेलवे घोटाला का तेजस्वी बाबू जवाब नहीं दे रहे हैं, याद है ना आपको? जो मिट्टी घोटाला शुरू हुआ था, जवाब नहीं मिला, वो बाहर चले गए। नीतीश बाबू जवाब मिल गया क्या? और ये बात बिल्कुल गलत की जा रही है, कही जा रही है मेरी जानकारी के मुताबिक कि कोई सीबीआई ने क्लोजर रिपोर्ट लगाया था, कोई क्लोजर रिपोर्ट नहीं लगाया था।
सर सुशांत सिंह का मामला एक बार फिर से खुल गया क्या कहेंगे? समय सरकार शिवसेना की तो
देखिए, सुश, सु, सुशांत सिंह के प्रति हम लोग को हमेशा बहुत ही आदर रहेगा, स्नेह रहेगा। मैं तो उनके पिताजी से मिलने राजीव नगर गया भी था। वो बिहार का बहुत ही होनहार बच्चा था और उसके दुर्भाग्यपूर्ण मौत पर सवाल उठते हैं और उठेंगे।
तो अगर मांग हो गई है तो मुझे लगता है कि वहाँ की सरकार इस बारे में ऑब्जेक्टिव रूप से विचार करेगी।